गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। तो सुबह के साढ़े चार बज चुके हैं और साढ़े चार बजने के साथ ही मैं आपके सामने लेकर आ गई हूँ आज के यानी 12 दिसंबर के top six most important current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना इंपॉर्टेंट लेक्चर। तो जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा द हकाकाबो रजी, जो कि हकाकाबो रजी नेशनल पार्क के लिए फेमस है, तो ये तीन कंट्री के बीच में एक ट्राई पॉइंट बनाता है। तो वो तीन कंट्रीज कौन कौन सी है? तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा India, Nepal and China, option B India, Bhutan and China, option C India, Bangladesh and Myanmar, option D India, China and Myanmar. तो आपका इसमें ऑप्शन हो जाएगा डी इंडिया, चाइना और म्यांमार। कैसे वो भी देख लेते हैं। हकाकाबो रजी जो कि अट्ठावन सौ इक्यासी मीटर्स तक फैला हुआ है, ये म्यांमार के नॉर्दर्न एरिया में फैला हुआ है। थ्री पॉइंट बॉर्डर बनाता है इंडिया और चाइना के साथ, और ये खाको बोराजी नेशनल पार्क से घिरा हुआ है। और यहाँ पर ट्रॉपिकल से लेकर अल्पाइन स्पेशीज तक फ्लोरा और फ्योना पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of annual state youth festival organised in Kerala. Kerala में आयोजित होने वाले वार्षिक राज्य स्तरीय युवा महोत्सव का क्या नाम है? तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा केरलोत्सवम, ऑप्शन बी केरला सहावू, option D Malayala Manorama and option D Mallu magic. तो आपका इसमें आंसर हो जाएगा ए केरला लोत्सवम। देख लेते हैं इसके बारे में भी। केरलोत्सवम एक स्टेट लेवल यूथ फेस्टिवल है केरला का, और ये कोऑर्डिनेट किया जाता है Kerala state youth welfare board के द्वारा, और जो पलक्कड़ है वो इसमें चैंपियन बना है। उसी के साथ ही साथ जो कोझिकोड और कन्नूर जो है वो सेकंड और थर्ड पोजीशन पर आए हैं। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी इस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक जजमेंट भी दिया है, तो वो भी देखेंगे। क्वेश्चन हो जाएगा आर्टिकल 370 जो कि न्यूज़ में है, तो वो किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करता है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा A Jammu and Kashmir, B Punjab, C Daman and Diu and D none of the above. तो मैंने आपको यहाँ पे हिंट भी दिया हुआ है कि आप उसको देखकर भी जान सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए जम्मू एंड कश्मीर। तो देख लेते हैं इससे रिलेटेड न्यूज़ क्या है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने डिसीजन में बोला है कि जो आर्टिकल 370 को हटाया गया था वो पूरी तरह से वैलिड है, और ये इसलिए किया गया था ताकि जम्मू एंड कश्मीर का एकीकरण किया जाए, और उसी की वजह से ये न्यूज़ में आया। तो अब देख लेते हैं आर्टिकल 370 होता क्या है। आर्टिकल 370 एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न है जो कि जम्मू एंड कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस देता है, और ये प्रोविज़न जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 21 में पाया जाता है। ये एक टेम्परेरी, ट्रांजिशनल और स्पेशल प्रोविज़न है।
नेक्स्ट है which organisation release state of finance for nature report. किस संगठन ने state of finance for nature report जारी की? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा A United Nation of Environment Programme, B World Trade Organization, C World Health Organization and D none of the above. तो आपका आंसर हो जाएगा A United Nation Environment Programme. तो ये न्यूज़ में क्यों है वो भी देख लेते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और लैंड डिग्रेडेशन जर्मनी और United Nation Convention to Combat Desertification का जॉइंट इनिशिएटिव है। इस रिपोर्ट के अनुसार कि जो कंट्रीज़ हैं तो वो लगभग सात ट्रिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्ट करती हैं सब्सिडीज़ में और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट में, जिसका डायरेक्टली देखा जाए तो एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है नेचर में, जो कि सही नहीं है। तो इसके लिए ये रिपोर्ट आपकी न्यूज़ में बनी हुई है, क्योंकि जो अभी आपकी हो रही कॉप 28 तो उसमें इस रिपोर्ट को प्रेजेंट किया गया है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कॉप 28 कहाँ पर हो रही है और यह मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country is hosting 27 World Investment Conference. कौन सी कंट्री सत्ताईसवें विश्व निवेश सम्मेलन की मेज़बानी कर रही है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा A India, B Japan, C France and D Germany. तो आपका इसमें आंसर हो जाएगा ए इंडिया। इन्वेस्ट इंडिया जो कि नेशनल प्रमोशन और फैसिलिटेशन एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उसी के साथ ही साथ जो करंट प्रेसिडेंट है World Association of Investment Promotion Agency के, तो ये 11 से 14 दिसंबर में जो शुरू होने वाली है twenty seventh World Investment Conference, तो ये होस्ट करने वाले हैं। और ये जो कॉन्फ्रेंस है तो वो इंडिया में होगी, India International Convention and Expo Centre जो कि यशोभूमि न्यू दिल्ली में है, वहाँ पर होगी। और इसकी जो थीम है वो थीम हो जाएगी empowering investors IPS pioneering future growth. Next है विसेरल लैशमैनियासिस, जिसको कि हम काला अजर भी कहते हैं, तो वो किसके द्वारा फैलता है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा A mosquito, B monkey, C sand flies and D bats. तो आपका आंसर हो जाएगा इसमें सी सैंड फ्लाइज। देख लेते हैं इसके बारे में भी कि ये न्यूज़ में क्यों है और साथ ही साथ ये काला अजर होता क्या है वो भी देखेंगे। तो इंडिया ने काला अजर पूरी तरह से एलिमिनेट करने का टारगेट रखा था 2023, जिसकी वजह से बात हो रही कि इंडिया अपने टारगेट को पूरा करने में काफ़ी हद तक आगे आ चुका है, क्योंकि अगर देखा जाए तो हर दस हज़ार पर सिर्फ एक ही केस देखने को मिल रहा है, तो इस वजह से ये आपका न्यूज़ में आया था। तो काला अजर एक पैरासिटिक इन्फेक्शन है जो कि ट्रांसमिट होता है सैंड फ्लाइज के द्वारा, तो वो भी देख लेते हैं।
तो काला अज़र या ब्लैक फीवर या दमदम फीवर या विसेरल लैशमैनियासिस, तो इसको हम इस नाम से भी जानते हैं और ये तीन टाइप की होती है। एक होता है विसेरल लैशमैनियासिस जो कि मल्टीपल ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है और ये इस डिसीज़ में सबसे सीरियस स्टेज होता है। उसके बाद आपका हो जाता है क्यूटेनस लैशमैनियासिस, इसकी वजह से स्किन में सूजन आती है जो कि एक कॉमन फॉर्म है। नेक्स्ट आपका हो जाता है म्यूकोक्यूटेनस, ये भी स्किन में होता है। तो एक डेडली पैरासिटिक डिसीज़ है और ये मोस्टली अफ्रीका, एशिया और लेटिन अमेरिका के लोगों को अफेक्ट करती है और अगर इसका सही से ट्रीटमेंट ना कराया जाए तो इससे लोग मर भी सकते हैं। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी लोगों को जिन्होंने लास्ट तक वीडियो को देखा, क्योंकि इससे पता चलता है कि आप अपने लक्ष्य को लेकर कितना ज़्यादा सीरियस हैं, आप कितना ज़्यादा डेडिकेटेड हैं अपने एम को लेकर। आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। Thank you, bye bye.